क्वेश्चन नंबर टू है, एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों का योग तथा गुणनफल क्रमशः दी गई संख्याएं हैं। हमको एक द्विघात बहुपद बनाना है जिसमें शून्यकों का योग और गुणनफल दे दिया गया है। ये जो पहली संख्या हर जगह लिखी हुई है वो है शून्यकों का योग, और जो दूसरी संख्या हर जगह लिखी हुई है वो क्या है, शून्यकों का गुणनफल। हमने आपको बताया था कि शून्यकों का योगफल और गुणनफल जब मालूम होता है तो जो द्विघात बहुपद होता है वो k into x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta के रूप का होता है, जहाँ पर k कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है जीरो के अलावा, यानी कि अनगिनत द्विघात बहुपद यहाँ से बन सकते हैं। लेकिन हमको केवल एक द्विघात बहुपद लिखना है तो हमारे लिए ये सुविधाजनक रहता है कि हम लोग k को वन एज्यूम कर लें। वैसे एज्यूम करने को हम लोग कुछ भी एज्यूम करके एक द्विघात बहुपद लिख सकते हैं, लेकिन k को वन एज्यूम करना सुविधाजनक रहता है। तो हमारा जो द्विघात बहुपद का रूप हो जाता है वो कुछ इस प्रकार का बचता है k को वन एज्यूम करने से। तो हम लोग इसी का यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो पहले वाले का आंसर क्या हो जाएगा, पहले वाले में देखिए अल्फा प्लस बीटा दिया हुआ है वन अपान फोर और अल्फा इंटू बीटा है माइनस वन। तो इन दोनों की सहायता से हम लोग जब द्विघात बहुपद लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, द्विघात बहुपद हो जाएगा, द्विघात बहुपद हो जाएगा। इसमें देखिए अल्फा प्लस बीटा की जगह वन अपान फोर लिखिए और अल्फा इंटू बीटा की जगह माइनस वन लिखिए। तो क्या हो जाएगा, x square minus alpha plus beta की जगह वन अपान फोर एक्स और अल्फा इंटू बीटा की जगह माइनस वन। इसको सॉल्व करेंगे आगे तो यहाँ पर हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर, यहाँ पर है माइनस वन एक्स यानी कि एक्स हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा माइनस फोर। इसके बाद आगे सॉल्व करेंगे तो लिख सकते हैं one upon four into four x square minus x minus four. ये हो जाएगा एक द्विघात बहुपद। और इसका सेकंड पार्ट अब करते हैं। सेकंड पार्ट में अल्फा प्लस बीटा दिया हुआ है रूट टू और अल्फा इंटू बीटा दिया हुआ है वन अपान थ्री। अब इसमें हम लोग द्विघात बहुपद लिखेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस, अब अल्फा प्लस बीटा की जगह स्क्वायर रूट टू लिखना है और अल्फा इंटू बीटा की जगह वन अपान थ्री लिखना है। तो यहाँ पे हो जाएगा वन अपान थ्री। आगे इसको लिख सकते हैं थ्री यहाँ पर, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा थ्री रूट टू एक्स यहाँ पर प्लस वन। ठीक है, तो इसको अभी ऐसे भी लिख सकते हैं three x square minus three root two x plus one. तो थर्ड वाला पार्ट भी सॉल्व कर लेते हैं। थर्ड वाला पार्ट दिया हुआ है alpha plus beta zero, alpha plus beta यहाँ पर जीरो है और alpha into beta square root five है। तो यहाँ से द्विघात बहुपद निकालेंगे तो मिलेगा x square minus alpha plus beta की जगह जीरो लिखना है यानी कि जीरो एक्स और अल्फा इंटू बीटा की जगह स्क्वायर रूट फाइव लिखना है। तो ये हो जाएगा जीरो का एक्स में मल्टीप्लाई तो जीरो हो जाएगा, यानी कि एक्स स्क्वायर ये तो समाप्त ही हो जाएगा और यहाँ पर अचर पद बचेगा स्क्वायर रूट फाइव, तो x square plus square root five ये हो जाएगा इसका आंसर। इसी तरीके से चौथा, पांचवा और छठवां भी हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, ये आप लोग खुद कर सकते हैं।